नमस्कार सभी को, WeClinic Homeopathy के यूट्यूब चैनल पे मैं आपका वेलकम करता हूँ। आज हम बात करेंगे WeClinic Homeopathy की managing director doctor Diksha Katiyar से। आ, कुछ क्वेश्चंस होते हैं पेशेंट के जिनके आंसर्स आज मैम हमको देंगी, ठीक है। बहुत सारे क्वेश्चंस हमारे पेशेंट्स पूछते हैं जिनके सॉल्यूशन आज मैम एक एक डिटेलिंग में उनके सॉल्यूशन हमें प्रोवाइड कराएंगी। तो अगली जो आवाज़ आप सुनेंगे वो डॉक्टर दीक्षा कटियार की। मैम, पहले तो आप क्लिनिक के बारे में कुछ बताइए हमें, क्लिनिक क्या है, कैसे वर्क करता है?
हेलो फ्रेंड्स, मैं doctor Diksha Katiyar, consultant and physician at WeClinic Homeopathy. First question था कि क्लिनिक कैसे वर्क करता है। तो सबसे पहले तो जो भी पेशेंट हैं उनको कहीं से हमारा रेफरेंस मिलता है या फिर उसके बाद जाके वो हमारी वेबसाइट चेक करते हैं WeClinic डॉट इन और हमारे बारे में जो भी पता करते हैं वहाँ से उनको एक नंबर प्रोवाइड होता है हमारी क्लिनिक का, जो कि अभी आपकी स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा। वहाँ से वो लोग हम लोगों को फ़ोन करते हैं या फिर अपना फेसबुक या कहीं जिस भी माध्यम से वो हमारा ऐड देखते हैं वहाँ जाके वो अपना फॉर्म फिल करते हैं, अपनी डिटेल्स डालते हैं कि क्या उनको प्रॉब्लम है। उसके बाद हमारी जो टीम होती है वो उनको कॉल करके कंफर्म करती है कि उनको कब से प्रॉब्लम है, क्या वो दवाई लेने में इच्छुक हैं और जो भी उनके डाउट्स होते हैं वो सारी चीज़ें क्लियर करती है। उनका प्रॉपर केस लेते हैं। फिर उसके बाद में जो भी सीनियर डॉक्टर्स होते हैं उस डिपार्टमेंट के उनसे जा जाके डिस्कस करते हैं। इसके बाद में उनका प्रिस्क्रिप्शन रेडी किया जाता है। फिर उनके पास एक कंफर्मेशन कॉल जाती है कि आपका प्रिस्क्रिप्शन रेडी है, आपको मेडिसिन किस एड्रेस पे चाहिए। उनका एड्रेस वेरिफिकेशन होता है और उनको बता दिया जाता है कि दो तीन दिन या जितना भी टाइम लगता है उनको डिलीवरी के लिए वो बताया जाता है और फिर उनको डिलीवरी घर तक कराई जाती है। और फिर जब मेडिसिन डिलीवर हो जाती है तो उसको कैसे खाना है और खाने में क्या-क्या परहेज करना है, क्या एक्सरसाइज है, वो सारी जो भी इंफॉर्मेशन है वो हमारी टीम देती है। इसके लिए हमने अलग-अलग टीम बना रखी है। कुछ लोग सिर्फ फॉलो अप करते हैं, यानी कि पेशेंट का हालचाल पूछते हैं। कुछ लोग उनको जो भी दिक्कतें होती हैं उसका चैट के माध्यम से रिप्लाई करते हैं। कुछ लोग उनकी डॉक्टर से बात कराते हैं। तो इस प्रकार हमने अलग-अलग टाइप की टीम्स बना रखी हैं जो वर्क करती हैं।
ओके, जैसे कि मैम ने बताया कि डॉक्टर्स यहाँ पे प्रिस्क्रिप्शन बनाते हैं पेशेंट्स के। मैम, क्लिनिक में कितने डॉक्टर्स हैं और किस डॉक्टर का क्या रोल होता है जब पेशेंट अपना केस डिटेलिंग में यहाँ देता है, तो उसके बारे में थोड़ा बताइए हमें।
देखिए, अभी हमारे पास बारह डॉक्टर्स की टीम है जो अलग-अलग डिपार्टमेंट से हैं। जैसे कि कुछ डॉक्टर्स आर्थराइटिस डिपार्टमेंट लीड करते हैं, कुछ डॉक्टर्स पाइल्स, फिस्टुला और फिशर डिपार्टमेंट ट्रीट करते हैं, कुछ लोग हैं स्किन डिपार्टमेंट ट्रीट करते हैं, कुछ हैं अदर्स जिसमें सारी फीमेल कंप्लेन और जो भी जनरल जैसे एलर्जीज़ वगैरह और ये सारी चीज़ें आती हैं, या गैस्ट्रोएंटेराइटिस की प्रॉब्लम्स वाले जो भी पेशेंट होते हैं, तो वो हमने अलग-अलग डिपार्टमेंट बना रखे हैं और उनमें एक एक डॉक्टर अपॉइंट कर रखा है जो पूरा उनको स्टार्टिंग टू एंड देखता है।
ओके okay. उसके बाद जो पेशेंट्स के सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस होते हैं जो कि जूनियर डॉक्टर से वो पूछता है कि टाइम ड्यूरेशन क्या होगा? अगर कोई पेशेंट आया है आपके पास, ठीक है, उसको मान लीजिए फिस्चुला की प्रॉब्लम है, तो उसका टाइम ड्यूरेशन कितना लगेगा? तीन महीने, चार महीने, छः महीने, उसकी कॉस्टिंग क्या होगी?
देखिए, सबसे पहले तो जो भी हमारे पास पेशेंट आता है, अगर वो अपनी जो भी प्रॉब्लम है वो एकदम रिसेंट की लेके आया है, जैसे कि कुछ एक्यूट विद इन फिफ्टीन डेज़ और वन मंथ और टू मंथ्स का कोई भी पेशेंट है और उसमें कोई भी ऑपरेशन की हिस्ट्री नहीं है, डायरेक्ट हमारे पास ही पेशेंट आया है, तो हम लोग with in fifteen to twenty days उसको रिस्पॉन्स मेडिसिन के माध्यम से दिला देते हैं, जितनी भी प्रॉब्लम हो। बट डिपेंड करता है सीवियरिटी पे। अगर आपने दो तीन बार ऑपरेशन करा रखा है, आपको पाँच साल, दस साल, आठ साल, छः साल, मतलब ऐसे लंबे टाइम से आपको प्रॉब्लम है और आपने बहुत मल्टीपल स्टेरॉइड्स, बहुत सारी एंटीबायोटिक्स और ये सारी चीज़ें खा रखी हैं, तो ऑलमोस्ट आपको नाइन्टी डेज़ का टाइम तो देना पड़ेगा, क्योंकि आप इतना सीवियरिटी के बाद हमारे पास आए हैं। और कभी-कभी ऐसा हो सकता है कुछ भी, कुछ पेशेंट्स, ये मैं जनरल पेशेंट्स की बात कर रही हूँ, बट कुछ पेशेंट्स में जो स्पेशली फिस्टुला वाले जो पेशेंट होते हैं, कभी-कभी उनमें वन ट्वेंटी डेज़ तक का भी समय लग सकता है, या फिर हो सकता है ऑलमोस्ट सिक्स मंथ्स का भी टाइम लग जाए। और जो मेडिसिन की कॉस्टिंग होती है वो वन मंथ की हमारे यहाँ बारह सौ रुपये की है।
मैम, पैकेजिंग प्रोसेस क्या रहता है, कितना हाइजीन आप लोग मेंटेन करते हो? क्योंकि कोविड के बाद लोगों के मन में बहुत सारे डाउट्स होते हैं कि हमारी दवाइयाँ किस तरीके से पैकेजिंग हो रही है और किस किस रूट से आ रही है, तो इसके बारे में कैसे हैंडल करते हैं आप?
देखिए, जो हमारे यहाँ पैकेजिंग होती है उस पर हम लोग विशेष ध्यान रखते हैं, विशेष ध्यान देते हैं। जितना भी हमारा फार्मा डिपार्टमेंट है, अगर पॉसिबल होगा तो हम कभी उसका टूर आपको दे देंगे, तो उसमें आप देख सकते हैं जितने भी लोग होते हैं वो हेयर कैप का यूज़ करते हैं, ग्लव्स का यूज़ करते हैं, प्रॉपर मास्क का यूज़ करते हैं। इसके अलावा हम लोग सैनिटाइजेशन एवरी वीक हम लोग अपनी फार्मेसी का सैनिटाइजेशन कराते हैं और पर डे काम फिनिश हो जाने के बाद में एक बार पूरी क्लीन अप कराते हैं। और उसके अलावा जो भी मेडिसिन हम लोग फिल करते हैं वो हाई क्वालिटी की होम्योपैथिक मेडिसिन्स होती हैं। ज़्यादातर हम लोग कोशिश करते हैं कि जर्मनी जर्मन होम्योपैथिक मेडिसिन्स का यूज़ करें। इसके अलावा हम लोगों ने आईएसओ सर्टिफिकेट भी ले रखा है अपनी मेडिसिन्स के लिए, वो आप हमारी वेबसाइट पे जाके चेक कर सकते हैं। और उसके अलावा पैकेजिंग हम लोग अच्छे से कराते हैं ताकि कोई भी इन रूट आपका बॉक्स ओपन ना कर पाए, तो वो हम लोग प्रॉपर सील लगा के भेजते हैं अपनी।
ओके, जैसे कि मैम ने बहुत डिटेल में बताया हमें, सारे क्वेश्चंस के आंसर दिए। इसके अलावा अगर आपको कोई और भी जानकारी चाहिए तो हमारे दिए हुए नंबर पे आप हमें कॉल कर सकते हैं। वेबसाइट पे आपको लिंक भी मिल जाएगी जिसके थ्रू आप अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं, अपने जूनियर डॉक्टर से बात कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप कमेंट बॉक्स में जाके भी अपने क्वेश्चंस हमसे पूछ सकते हैं। Thank you.